अस्सलाम वालेकुम, this is Tayyaba and welcome back to my knitting channel. आज की वीडियो में मैं आपको ये Beanie बनाना सिखाऊंगी। बिल्कुल सिंपल और आसान सी ये Beanie है और कोई भी बिगनर जिसको रिबिंग और स्टॉकिंग नेट स्टिच आता है वो इसको आसानी के साथ बना सकता है। इसकी जो क्राउन शेपिंग है वो थोड़ी डिफरेंट तरीके से की गई है। वो यहाँ पे सेंटर में knit टू टुगेदर और एस एस के से की गई है। इसी तरह बैक साइड पे इस तरह से है। और ये मैंने इस कार्डिगन के साथ मैचिंग बनाई है और इसमें साथ में पॉम पॉम्स ऐड किए हैं। तो ये बहुत ही आसानी के साथ बनती है, स्ट्रेट नीडल्स पे बनेगी और ये साइड के ऊपर यहाँ पे साइड पर इसकी ये सीम आएगी। इस कैप को बनाने के लिए हम अपना काम पेपर वर्क से, हमेशा की तरह पेपर वर्क से शुरू करते हैं। ये कैप तकरीबन, अ, एक साल तक के बच्चे के साइज़ के लिए मैंने बनाई है। छः माह से एक साल तक का बच्चा इसको आराम से पहनेगा और उसका हेड सरकमफेरेंस हमारे पास होता है sixteen inches. Sixteen inches head circumference का ब-, मतलब बनता है कि हमने इसमें से तकरीबन दो इंच माइनस कर देना है अपने हैट के सरकमफेरेंस के लिए, जो कि हमारे पास आएगा चौदह इंच। ठीक, यानी हमने चौदह इंच लंबाई की हैट बनानी है। हम स्ट्रेट नीडल्स के ऊपर बना रहे हैं तो हम ये, ये देखें, ये हम बनाएंगे और ये लेंथ हमारे पास चौदह इंच होनी चाहिए। सही, हम करेंगे सेवेंटी वन स्टिचेस कास्ट ऑन और वन बाय वन की रिब बनाएंगे टेन रोज़ तक। सही, टेन रोज़ तक हमने वन बाय वन इंच की रिब बनानी है, ये इस तरह से। उसके बाद हमने स्ट्रिप्स पैटर्न में चले जाना है। दो रोज़ हमने बनानी है वाइट के साथ स्टॉकिंग नेट में, फिर चार रेड के साथ, चार येलो के साथ, ऑरेंज के साथ, ब्लू के साथ और ग्रीन के साथ। तो ये जो हमारे पास आएगी लेंथ, लंबाई जोन सी आएगी इस रिबिंग के बाद, वो तकरीबन होनी चाहिए चार इंच। सही, इसके बाद मैंने, अगर आपके पास ये कलर स्ट्रिप्स डाल के ये लंबाई चार इंच ना हो और टोटल आपके पास पाँच या फिर पाँच इशारिया पाँच inch total cast on edge से, ठीक। तो अगर आपके पास ये कम हो तो फिर आप वाइट में भी कोई चार छः रोज़ वाइट कलर में दोबारा से बना लें, तो ये आपके पास ये हो जाएगा। उसके बाद हमने करनी है डिक्रीजिंग। डिक्रीजिंग कैसे होगी? आपने ये सेवेंटी वन स्टिचेस है ना, तो सेंटर वाले स्टिच को आप दरमियान की सीम का स्टिच कंसिडर कर लें। अब इस पोर्शन का हाफ करें ऐसे और इस पोर्शन का हाफ करें ऐसे, यानी हमने अपनी कैप के स्टिचेस को चार इक्वल हिस्सों में डिवाइड कर लेना है, सही। अब मैं जो आपको बता रही हूँ इस तरीके को आप किसी भी स्टिच काउंट के साथ इस्तेमाल करके अपनी कैप को शेप दे सकते हैं। आपने सेवेंटी वन डाले हैं, आपको बड़ी चाहिए आप सेवेंटी फाइव डाल लें, सेवेंटी एट डालें। और ओड हम इसलिए रख रहे हैं कि हमने वन बाय वन की रिप करनी है, वरना आप इसको इवन भी कर सकते हैं। ठीक, आपके जो टोटल नंबर ऑफ स्टिचेस हैं उसके चार हिस्से करें। ये आपके पास सेंटर स्टिच आ गया, ये आपके पास सेंटर स्टिच आ गया। इस सेंटर, सेंटर से इधर से आपने दो या तीन स्टिचेस लेने हैं और इसके इधर से आपने दो या तीन स्टिचेस लेने हैं। तो ये दरमियान के चार स्टिचेस हो जाएंगे, इधर भी और ये इधर भी। अब ये फ्रंट है इस कैप का और ये बैक है, मतलब एक बैक है और एक फ्रंट है। अब आपने क्या करना है, अब आपने इन चार स्टिचेस के इर्द गिर्द डिक्रीजिंग करनी है इस तरह से, जैसे हम रैगलैन की डिक्रीजिंग करते हैं इस तरह से। पाँच या फिर छः स्टिचेस आपने कम करने हैं, इधर इसी तरह पाँच या फिर छः, इधर भी पाँच या छः, इधर भी पाँच या छः, डिपेंड करता है कि आपको क्राउन की शेप कितनी, मतलब ये अंदर की तरफ कितनी चाहिए, सही। अब जितने आपने स्टिचेस डिक्रीज़ करने हैं उतने ही इन सेंटर स्टिचेस से उतने स्टिचेस इधर आपने एक स्टिच मार्कर ऐड कर लेना है, ठीक। यानी अगर आपने पाँच डिक्रीज़ करने हैं तो इस स्टिच मार्कर के इधर भी पाँच स्टिचेस से स्टिच मार्कर ऐड कर लें और इन स्टिचेस, इस स्टिच मार्कर के इधर भी पाँच या छः के बाद स्टिच मार्कर ऐड कर लें। इसका मकसद सिर्फ ये होगा कि आपको ये स्टिच मार्कर्स बताएंगे कि आपने कहाँ पे डिक्रीज़ करनी है। ये भी इसी तरह से ये वाले जब स्टिच मार्कर्स आप ऐड करेंगे ना, ये जिनको मैंने राउंड किया है, इनको ऐड करने के बाद आप ये सेंटर के स्टिच मार्कर जो चार स्टिचेस के इर्द गिर्द आपने लगाए हैं ना, वो आप रिमूव कर सकते हैं। वो हमने सिर्फ इसलिए डाले थे कि हमें याद रहे कि हमारे पास ये जो सेंटर के चार स्टिचेस हैं ये हमेशा बगैर डिक्रीजिंग के आएंगे, वो बचने चाहिए सेंटर के स्टिचेस, वो सेंटर निकालने के लिए थे बेसिकली। फिर आपने जब हमने इस स्टिच मार्क तक मार्कर तक आ जाना है, इस स्टिच मार्कर तक, तो इसके बाद के दो स्टिचेस को एस एस के से करना है डिक्रीज़, और इस स्टिच मार्कर से पहले दो स्टिचेस को knit टू टुगेदर से डिक्रीज़ करना है। यही काम हमने सेम यहाँ पे करना है। knit रो के ऊपर आप डिक्रीज़ करेंगे, और पर्ल रो आप बग़ैर डिक्रीजिंग के, डिक्रीज़ नहीं होगा उसके ऊपर। तो यानी अगर आपने पाँच डिक्रीजेस करनी है तो आप दस रोज़ बनाएंगे, अगर आपने छः करनी है तो आप बारह करेंगे। जैसे जैसे आपकी डिक्रीजिंग, आपके डिक्रीज़ करने वाले स्टिचेस बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे आपकी रोज़ भी बढ़ती जाएंगी। डिपेंड करता है कि आपने साइज़ कौन सा बनाना है। मैं सिक्सटीन फोर्टीन इंच सरकमफेरेंस के साथ बनाऊंगी, सेवेंटी वन स्टिचेस के साथ। ये देखें ओवरऑल मैं आपको इसका दिखा देती हूँ। ये रिबिंग है, तो ये रिबिंग 3.5 एम एम की नीडल के साथ मैंने की है और विदाउट स्ट्रेच ही हमारे पास छः इंच है। तो जब हम इसको स्ट्रेच करेंगे तो ये जा रही है सात इंच तक। सात इंच का मतलब है कि हमारे पास सरकमफेरेंस इसका फोर्टीन इंच है और हमने cast on method German twisted इस्तेमाल किया है, तो ये फ्लेक्सिबल है। ये देखें ये फ्लेक्सिबल है। ये टाइट थोड़ा इसीलिए होना चाहिए कि बच्चे के सर पे ठहरा रहे, नीचे ना गिरे। उसके बाद फोर एम एम की नीडल्स के साथ हमने स्टॉकिंग नेट स्टिच बनाया, दो इसकी, चार इसकी, चार इसकी, चार इसकी, चार इसकी, चार इसकी, फिर मैंने छः वाइट की बनाई है और उसके बाद हमने दस रोज़ डिक्रीजिंग की की है, यानी एक रो डिक्रीज़ की, एक रेगुलर, एक डिक्रीज़, एक पर्ल रो। और उसके बाद फिर हमने इसको सीम किया है पहले साइड से और फिर इसको ऊपर से सीम किया है और बाद में हमने इसके अंदर पॉम पॉम एड्स किए हैं। चलिए फिर अब हम इसको डिटेल में बनाना सीखते हैं। अच्छा, ये कैप बनाने के लिए मैंने 71 स्टिचेस कास्ट ऑन किए हैं और वन बाय वन की रिब की है टेन रोज़ तक। उसके बाद मैंने एक सीधी सिलाई की है और एक उल्टी सिलाई की है। रिबिंग मैंने 3.5 एम एम की नीडल्स पे की है और स्टॉकिंग नेट के लिए मैंने 4 एम एम की नीडल्स ली है। दो मैंने आ, दो रोज़ मैंने की ऑफ वाइट के साथ, फिर चार रेड के साथ, फिर चार येलो, चार ऑरेंज, ब्लू, ग्रीन और फिर छः रोज़ मैंने की हैं वाइट के साथ। फोर एम एम की नीडल्स के ऊपर ये सारा काम हुआ है और ये बिल्कुल सीधा सा रेक्टेंगल है, इसमें कोई मुश्किल बात नहीं है। स्टॉकिंग नेट में बना है, सिर्फ स्ट्रिप्स ऐड की हैं हर चार रोज़ के बाद। हमारे पास इस टाइम इसकी लेंथ आ रही है 5.5 इंचेस आ रही है और तकरीबन होगी 15 सेंटीमीटर्स ऑलमोस्ट होनी चाहिए, हाँ 14 सेंटीमीटर्स है, ठीक। अब हमने इसको देनी है शेप। हम चूँकि इसको राउंड में शेप नहीं दे रहे बल्कि सेंटर में शेप देंगे, तो उसके लिए हमने क्या करना है, सबसे पहले तो हमने ये कंसिडर करना है कि हमारे पास पहला और आखिरी स्टिच एज स्टिच है और ये सिलाई के बाद ये दो नहीं एक रह जाएगा, सही। उसके बाद आपने बिल्कुल सेंटर में 71 स्टिचेस है ना, तो हमारे पास थर्टी फाइव और थर्टी फाइव सेवेंटी और जो थर्टी सिक्स स्टिच है ना सेंटर का, स्टिच नंबर थर्टी सिक्स, उसको हमने स्टिच मार्कर पे ऐड करना उसके हमारे पास आ गया सेंटर वाला स्टिच, सही। अब आप इस हिस्से को और इस हिस्से को अलग-अलग अपने जहन में कंसिडर करें। ये आपका कैप की फ्रंट हो गई एक हिस्सा और एक कैप की बैक हो गई। अब इसके दरमियान के कुछ स्टिचेस के इर्द गिर्द हमने डिक्रीजिंग करनी है। ऐसे दो चार चार पाँच दरमियान में रख के हमने इधर से इस तरह जाना है और इधर से इस तरह से जाना है। ये इस तरह ये डिक्रीज़ होगी टॉप टोपी के सामने वाले हिस्से में भी और टोपी के पिछले वाले हिस्से में भी ऐसे ही डिक्रीज़ होगी। उसके लिए अब हम डिस्ट्रीब्यूशन कर लेते हैं। हमारे पास ये बचे ना थर्टी फाइव स्टिचेस है ना, तो हम ये करते हैं दो चार छः आठ दस बारह चौदह और सोलह। सोलह के बाद एक लगाया स्टिच मार्कर और यहाँ पे हमने लगाया दो और चार के बाद एक स्टिच मार्क, और ये हमारे पास होंगे पंद्रह। दो चार छः आठ दस बारह चौदह और एक पंद्रह। अब इसी तरह हमने यहाँ पे भी लगानी है। दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह और फिर ये चार के बाद दो और दो चार। अब ये जो चार स्टिचेस है ना, एक दो तीन चार, इसके इर्द गिर्द हमने स्टिचेस कम करने हैं। पाँच इधर कम करने हैं, पाँच इधर कम करने हैं। तो हम क्या करेंगे, हम पाँच कम करने हैं ना, तो छः के बाद एक स्टिच मार्कर डालेंगे। दो दो चार और दो छः, सही। इसी तरह दो दो चार और दो छः, इधर भी ऐसे दो दो चार और दो छः, दो दो चार और दो छः। अब क्या करना है हमने, हमने दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। ठीक, इसको किया। अब हमने इधर ऐसे डिक्रीज़ करनी है कि ये हमारे पास लेफ़्ट साइड के ऊपर गिरे, लेफ़्ट साइड पे गिरनी चाहिए हमारी डिक्रीज़। तो वो हम करेंगे स्लिप स्लिप knit से। अब आप इसको देखें, ये लेफ़्ट साइड पे जा रही है। अब ये एक, दो, तीन, चार। अब ये हमारे पास है सेंटर के स्टिच, एक, दो, तीन, चार, सही। अब ये एक, ये वाला जो स्टिच मार्कर है ना, इससे पहले दो स्टिचेस को हम डिक्रीज़ करेंगे, एक, दो, तीन, चार, और ये knit टू टुगेदर। ये हमारे पास सेंटर स्टिच आ गया। ये एक्चुअली हमारे पास सीम होगी ना। ये हमने स्टिच मार्कर किया। अब हमने इसको करना है एस एस के, slip slip knit two together, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, सही। अब ये जो आखिरी स्टिच मार्कर है ना, इससे पहले जो दो स्टिच हैं उनको knit टू टुगेदर करना है।
ये knit two together. Purl side की रो हमने पूरी पर्ल कर लेनी है बग़ैर किसी डिक्रीजिंग के। लेकिन जहाँ पे हमने एस एस के किया था उस स्टिच को हम थ्रू बैक लूप पर्ल करेंगे। ये knit टू टुगेदर वाला स्टिच था। ये हमारे पास है एस एस के वाला स्टिच। इसको हमने यहाँ से पर्ल नहीं करना बल्कि इस, इस लेग से पर्ल करना है। इसको कहते हैं पर्ल थ्रू बैक लूप। ये देखें, ये एस एस के वाला इसको बैक लूप से पर्ल किया।
अब ये देखें, ये आपको नज़र आ रहा है कि ये लेफ़्ट साइड पे जा रही है और ये राइट साइड पे जा रही है। एक बार हमने ये काम कर लिया है और चार बार हम और ये काम करेंगे, यानी टोटल हम कितने स्टिचेस डिक्रीज़ करेंगे? ट्वेंटी होंगे डिक्रीज़। इस स्टिच मार्कर के बाद पाँच, फिर ये सेंटर के हैं, इस स्टिच मार्कर से पहले पाँच, दस हो गए, इसके बाद पाँच, पंद्रह हो गए और इससे पहले पाँच, बीस हो गए। ठीक, अब आप चाहें तो आप ये वाले जो सेंटर के चार स्टिचेस हैं ना, इसके इर्द गिर्द जो हमने ये स्टिच मार्कर्स डाले हैं ये रिमूव कर सकते हैं, क्योंकि अब हमें गलती की गुंजाइश नहीं है हमारे पास ना, अब स्टिच मार्कर्स ऐड हो गए हुए हैं। ये knit two together.
इससे पहले knit two together. Stitch marker के बाद आपने जो दो स्टिच डिक्रीज़ करने हैं वो एस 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 के से करने हैं। स्टिच मार्कर से पहले जो दो स्टिचेस डिक्रीज़ करने हैं वो knit टू टुगेदर से करने हैं। ये दरमियान का स्टिच है जो कि हमें जब ये टोपी हम ऐसे बेंड करेंगे तो ये उसकी सिलाई को शो करेगा। इसी तरह ये अब दूसरी साइड आ गई, बैक साइड आ गई कैप की। स्टिच मार्कर के बाद के दो स्टिचेस एस एस के से डिक्रीज़ होंगे और स्टिच मार्कर से पहले दो स्टिचेस knit टू टुगेदर से डिक्रीज़ होंगे। दो हमने डिक्रीज़ रोज़ कर ली हैं, तीन हमने और करनी है। जब हम तीन करेंगे तो ये हम देखते हैं कि अब दरमियान में हमारे पास कितने स्टिचेस बचेंगे। एक, दो, तीन हमने रोज़ और करनी है ना, तो ये एक, दो, तीन ये वाले स्टिचेस भी डिक्रीज़ हो जाएंगे और एक, दो, तीन ये वाले स्टिचेस भी डिक्रीज़ हो जाएंगे। तो दरमियान में हमारे पास कितने बचेंगे? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः स्टिचेस जब हमारे पास इन दो इन दो स्टिचेस स्टिच मार्कर्स के दरमियान में जब यहाँ पे छः स्टिचेस बचेंगे और जब यहाँ पे छः स्टिचेस बचेंगे तो हमारी कैप की डिक्रीजिंग कंप्लीट हो जाएगी, यानी हम मज़ीद छः रोज़ और करेंगे। ये सारी डिक्रीजेस कंप्लीट हो गई हैं और हमारे पास अब चेक करते हैं कि इसकी हाइट क्या है। सेवन इंचेस होनी चाहिए। ये देखिए ऑलमोस्ट सेवन है, सफिशेंट है इतनी ना, इस साइज़ के लिए इतनी काफ़ी है। अब हम इन स्टिचेस को बाइंड ऑफ कर लेते हैं। रेगुलर बाइंड ऑफ से आप बाइंड ऑफ कर लें, एक बुना, अगला बुना और इसको पास कर दिया। ये हमारे पास है ना स्टिच, इसको हमने ऐसे किया। अब ये देखें, ये जो डिक्रीजेज है ना, इन डिक्रीजेज ने ऑटोमेटिकली ये कॉर्नर्स निकाल दिए हैं, ये ऐसे, सही। तो ये बिल्कुल कैट शेप बन रही है आपके पास ना, जैसे बिल्ली के कान निकले होते हैं, तो ये इस तरह से। अब हम इसको स्टिच करते हैं।
ये। अब अगर आप इस बाइंड ऑफ एज को बाहर रखना चाहते हैं तो फिर आप इसे सीधी तरफ से कर लें, स्टिच कर लें इस तरह से ना, एक इधर से पकड़ा, एक इधर से चेन की टांग पकड़ी, एक इधर से और एक इधर से। तो ये थोड़ा सा ना डिज़ाइन एलिमेंट के तौर पे सीम आ जाएगी। एक ये, तो ये देखें कितनी खूबसूरत सी हमारे पास ये Beanie रेडी हो गई है। इसके एजेस मैंने अब लूज़ एंड्स मैंने वीव इन कर लिए हैं और इसके ऊपर मैंने ये कलरफुल से पॉम पॉम ऐड किए हैं। ये टोटली ऑप्शनल है, आप लगाना चाहें लगा लें, आप नहीं लगाना चाहते तो आपकी मर्ज़ी है। आप इसको कान की शेप देने के लिए यहाँ पे कोई ट्राई एंगल सी एम्ब्रॉयडरी भी कर सकते हैं और उसको ट्राई एंगल को knit करके अलग से उसका पैच भी लगा सकते हैं। मुझे लगा कि बस ये पॉम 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 के साथ ये मतलब सफिशेंट लग रहा है इसका डिज़ाइन एलिमेंट, तो मैंने वो रहने दिया है। पॉम पॉम की वीडियो आपको अलग से मिल जाएगी, लिंक आपको यहाँ राइट साइड के ऊपर आ रहा होगा, आप वहाँ से देख के पॉम पॉम बनाना सीख सकते हैं इस, इस तरह के मल्टी शेड के। और ये देखें ये इस तरह से है।
मुझे उम्मीद है आज की वीडियो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। नेक्स्ट वीडियो तक अल्लाह हाफ़िज़।